तो हेलो दोस्तों तो यार आज की ये वीडियो धमाकेदार होने वाली है। हाँ मतलब मेरी हर ही वीडियो धमाकेदार होती है, वो तो मुझे पता ही है, लेकिन ये वीडियो बहुत ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि इस वाली वीडियो में आपको पता चलेगा कि डॉक्टर डूम हमें antman 3 में दिखाया जाएगा या नहीं। अब यार मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं कुछ दिनों से इंटरनेट पर देख रहा हूँ, ऐसे ही र्यूमर चल रहे हैं कि डॉक्टर डूम हमें antman 3 के पोस्ट क्रेडिट सीन में देखने मिलेगा। और दोस्तों ये वाला र्यूमर काफी हद तक सही भी हो सकता है, क्योंकि देखो कॉमिक्स में जो है डॉक्टर डूम है ना सीक्रेट वॉर का विलन भी रह चुका है, और अब तो सबको पता है कि सीक्रेट वॉर दो तक आ ही जाएगी। तो इसी हिसाब से मुझे लगता है कि अब ये लोग डॉक्टर डूम को टीज करना चालू कर देंगे, मतलब कि हर मूवी या हर सीरीज में उसके हिंट देना चालू कर देंगे, बिल्कुल वैसा ही जैसा इन्होंने थैनोस के साथ किया था इन्फिनिटी वॉर में दिखाने से पहले। मतलब कि इन लोगों ने थैनोस को लगभग हर मूवी में टीज किया है या फिर कुछ भी करके हिंट तो उसके दे ही दिए हैं, और अब डॉक्टर डूम के साथ भी ये लोग ऐसा ही करने वाले हैं। और हाँ, ये भी हो सकता है कि डॉक्टर डूम हमें एंटमैन में दिखने से पहले वकांडा फॉरएवर में ही दिख जाए, क्योंकि जितने भी सुपर हीरो फैंस है उनके बीच में एक ही र्यूमर चल रहा है कि वकांडा फॉरएवर में हमें कुछ साइंटिस्ट दिखाए जाएंगे जो कि वाइब्रेनियम की तलाश में होंगे, और मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें पता चलेगा कि उन साइंटिस्टों को और किसी ने नहीं बल्कि विक्टर यानी कि डॉक्टर डूम ने ही भेजा होगा। और फिर उस पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें डॉक्टर डूम की एक हल्की सी झलक भी दिखेगी, ठीक वैसे ही झलक दिखेगी जैसी हमें डॉक्टर स्ट्रेंज में प्रोफेसर की दिखी थी। और फिर आएगी antman 3 जिसका मेन विलन होगा कैंग द कॉन्करर। और यार इस मूवी के बारे में ऐसा बोला जा रहा है कि कैंग जो है वो क्वांटम रियल्म से आजाद हो जाएगा और फिर वो क्वांटम रियल्म को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश भी करेगा, और फिर उसे रोकना है antman इन द वास्प. और इसी बीच एंटमैन को मिलेगा मोडोक जो कि कैंग को हराने में इनकी मदद करेगा, और फिर एंटमैन और मोडोक दोनों मिलकर कैंग को हरा देंगे। और फिर इस मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें पता चलेगा कि ये जो मोडोक है इसे दरअसल डॉक्टर डूम ने ही बनाया था कैंग को रास्ते पर से हटाने के लिए, क्योंकि डॉक्टर डूम जो है वो मल्टीवर्स पर रूल करना चाहता है और डॉक्टर डूम को कोई भी नहीं रोक सकता सिवाय एक के, कैंग द कॉन्करर। तो इसीलिए डॉक्टर डूम ने वहां मोडोक को भेजा था ताकि वो कैंग द कॉन्करर को मार सके। और फिर कैंग को मारने के कुछ समय बाद यानी कि कैंग डायनेस्टी में हमें पता चलेगा कि जिस कैंग द कॉन्करर को एंटमैन ने मार दिया था वो भी असली कैंग द कॉन्करर नहीं है, वो भी लोकी सीरीज में जो वेरिएंट था वैसा ही एक वेरिएंट था बस। और फिर जाके हमें एवेंजर्स कैंग डायनेस्टी में पता चलेगा कि क्या होगा अब डॉक्टर डूम और कैंग द कॉन्करर आमने सामने होंगे तब। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।